चलो जी बच्चों, अब देखते हैं मॉडल से कुछ क्वेश्चन, ठीक है। चलिए पहले एक बार रीड करिए अच्छे से, क्या लिखा है बच्चों। X purchase a car on hire purchase system on first Jan 2018. First Jan 2018 the total cash price of the car four lakh fifty thousand. ठीक है, एक बार इतनी बातें नोट कर लेते हैं, ठीक है। ये आपने नोट कर लिया सारा। मैं आपको फर्स्ट क्वेश्चन एक करा रहा हूँ, क्वेश्चन फर्स्ट आपकी बुक का, ठीक है। कार का कैश प्राइस कब परचेज किया? 1 जनवरी 2018 को। कैश प्राइस कितना है कार का? कैश प्राइस है बच्चों, कैश प्राइस है four lakh fifty thousand, four lakh fifty thousand, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन में क्या है। Four lakh fifty payable is ninety thousand and down, ninety thousand तो डाउन पेमेंट करनी है, ठीक है। चार लाख पचास हजार में से नब्बे हजार रुपये डाउन पेमेंट दे देने हैं और बाकी देनी है थ्री इंस्टॉलमेंट, वन लाख सेवेंटी की। लो आ गया different instalment, one seventy, one fifty and one zero eight four sixty payable at the end of first, second and third year. Ninety thousand, one lakh seventy thousand और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ओके, तो वो जो इंस्टॉलमेंट देनी है वो फर्स्ट वाली कितने की देनी है बच्चों? फर्स्ट इंस्टॉलमेंट देनी है सर नाइन्टी थाउजेंड की, सॉरी डाउन पेमेंट था ना ये, तो डाउन पेमेंट, पहले डाउन पेमेंट लिखते हैं। कैश प्राइस तो पता है हमें चार लाख पचास हजार, ठीक है। डाउन पेमेंट कितना है? डाउन पेमेंट था नाइन्टी का, down payment was rupees ninety thousand and instalment first one lakh seventy thousand and instalment second कितने की थी? Rupees one lakh fifty thousand and instalment third कितने की बच्चों? Third instalment one lakh eight thousand four sixty, ठीक है। वन लाख दिया ना, देखो वन सेवेंटी, वन फिफ्टी और one lakh eight thousand four sixty payable at the end of first year, second year और थर्ड ईयर। इंटरेस्ट कितना चार्ज किया हमने? Ten percent per annum. You are required to calculate the interest paid by the buyer to the seller. Buyer ने सेलर को इंटरेस्ट कितना पे करा ये आपको बताना है। जो बायर है उसने कितना इंटरेस्ट पे कराया बच्चों सेलर को, ये आपको कैलकुलेट करके देना है। वो तो वैसे ही कैलकुलेट करके दे देते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो नाइन्टी थाउजेंड प्लस कर लो उसमें वन सेवेंटी प्लस कर लो वन फिफ्टी प्लस कर लो one zero eight four sixty, क्या आ जाएगा? Hire purchase प्राइस। उसमें से माइनस कर दो four fifty, difference will be paid as interest. जो डिफरेंस है वो क्या है हमारा? इंटरेस्ट होगा, ठीक है। तो डिफरेंस क्या आ जाएगा? इंटरेस्ट आ जाएगा। देखें आगे, ठीक है, कैलकुलेट करते हैं फिर। इंटरेस्ट का रेट बताया हुआ है क्या? टेन परसेंट बताया हुआ है। चलो जी सॉल्व करते हैं हम इसको, ठीक है। सिंपल सा काम है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देना है। कैश प्राइस लिखते हैं सबसे पहले।
ठीक है, आप वर्किंग नोट वैसे ही बना सकते हैं जैसे मैंने आपको सिखाया था। कैश प्राइस कितना है बच्चों, 1 लाख रुपीज। कैश प्राइस कितना पे करा हमने, 1 लाख। सॉरी सॉरी इस बार 1 नहीं है, 450 है ना, एक मिनट, इलस जो मैंने एग्जाम्पल दिया था वहाँ लिया था ना 1 लाख, तो यहाँ कितना है 4,50,000। अब बच्चों 4,50,000 में से हमने डाउन पेमेंट कितनी दे दी सर, डाउन दे दी है 90,000। तो बताओ बैलेंस कितना रह गया। अगर 90,000 दे दिया तो बैलेंस कितना रह गया बच्चों, बैलेंस रह गया सर 3,60,000। ओके, अब बताओ कितनी पेमेंट करें 3,60,000 में से। सर इंटरेस्ट तो लगा लो पहले, इंटरेस्ट 10% था, इंटरेस्ट कितना था 10% बार एनम, तो 10% इंटरेस्ट लगा लें। अब तो बच्चों को याद हो गया ना, देखो फर्स्ट जैन 2018 को करा था तो इंटरेस्ट लगेगा 31 दिसंबर 18, फिर 31 दिसंबर 19, फिर 31 दिसंबर 20 को, ठीक है, at the end of every year. तो 36,000 का 10% इंटरेस्ट एड ऑन कर दो इसके ऊपर, कितना बच्चों 36,000 कितना हो जाएगा ये 360 में ऐड करके बताओ जल्दी से कितना आएगा, 396000, 3,96,000। अब फर्स्ट Instalment कितने की देनी है, फर्स्ट देनी है सर 1,70,000 की, लिखा हुआ है क्वेश्चन में, ये देखो 1,70,000। और Instalment अगर दिया हुआ होता है बच्चों, Instalment का अमाउंट दिया हुआ होता है ना, 1,70,000 गिवन है। अब 170 इसमें से माइनस करो, बैलेंस बताओ कितना आएगा। इट, इसका मतलब इसमें इंटरेस्ट ऑलरेडी इंक्लूड होगा, ऐड नहीं करोगे। बैलेंस कितना आ जाएगा, बैलेंस, बैलेंस आ गया सर 6, 9 में से 7 2 और 2, 2,26,000, 2,26,000। आगे देखते हैं अब, अब आगे क्या होगा बच्चों, 226 आने के बाद अगला इंटरेस्ट लगेगा 31 दिसंबर 19 को, अगेन इंटरेस्ट लगेगा, प्लस करेंगे हम कितना 10%, 10% कितना आएगा 22,600, 22,600, तो कितना हो जाएगा ये 600 ये हो गया, 6 और 2 8, 2 and 2 4 and 2, 248 600, ठीक है 248 600। और इसमें से हम माइनस कर लेते हैं अपनी सेकंड Instalment. बच्चों सेकंड Instalment कितने की है हमारी, 1,50,000 की, 1,50,000, राइट। इंटरेस्ट ऐड करते जाओ और Instalment पे करते जाओ सेम वैसे ही। अब देखते हैं अगला बैलेंस कितना बचेगा 150 माइनस करने के बाद। सर बैलेंस बच गया 600 और 8, 14, 14 में से 5 गया 9, 98,600।
ठीक है, अब फिर से देखते हैं, इंटरेस्ट लगाओ टेन परसेंट, अगेन टेन परसेंट बच्चों इंटरेस्ट लगाओ, नाइन एट सिक्स जीरो। क्या इतना ही हो जाएगा? चेक करो, nine thousand eight hundred sixty rupees add on करने के बाद क्या इतना ही आएगा? अगर इतना आ गया तो ठीक है, अदरवाइज हम डिफरेंस लगाएंगे क्योंकि हमें लास्ट इंस्टॉलमेंट इतनी ही देनी है, क्वेश्चन में मेंशन है। तो six zero one zero eight four sixty, ओहो मैच हो गया यहाँ तो, ठीक है, इस क्वेश्चन में मैच हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन जीरो एट फोर सिक्सटी आ गया तो इतना ही पे कर देंगे लास्ट Instalment. ठीक है, जो फाइनल Instalment जाएगी वो कितने की जाएगी? वन जीरो एट फोर सिक्सटी की ही जाएगी। ठीक है, लास्ट Instalment हमने पे कर दी, कौन सी वाली? थर्ड वाली। हो गया, क्वेश्चन ने यही मांगा था, ये वर्किंग आप दिखा देंगे करके। ठीक है, तो ये नोट कर लीजिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो इन्होंने टेबल की फॉर्म में बना के दे दिया सेम वैसे ही। ठीक है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड था, नाइन्टी दे दिया हमने। अगर नाइन्टी दे दिया तो बच्चों कितना रह गया? Three lakh sixty thousand. Interest कितना लगेगा उसमें? Thirty six. Instalment कितने की देनी है हमें? वन सेवेंटी की, एक लाख सत्तर हजार की। अच्छा एक चीज और देखो, एक लाख सत्तर हजार रुपए की जो ये हमने Instalment दी है, इसमें इंटरेस्ट कितना है? थर्टी सिक्स थाउजेंड। तो बाकी अमाउंट प्रिंसिपल का होगा वन थर्टी फोर। वन थर्टी फोर किसका होगा बच्चों? प्रिंसिपल का होगा। ये चीज भी इस टेबल में बना के दिखा दी है। ठीक है, ये वन थर्टी फोर प्रिंसिपल का है, थर्टी सिक्स किसका है? इंटरेस्ट का। तो अब बैलेंस कितना रह गया? टू ट्वेंटी सिक्स। अगली बार इंटरेस्ट कितना लगेगा? ट्वेंटी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ठीक है, तो बैलेंस कितना रह गया था? नाइन्टी एट सिक्स हंड्रेड। तो टेबल की फॉर्म में बनाना है, आप टेबल की फॉर्म में बना दो, ऐसे बनाना है तो वैसे बना दो, इसकी कोई कंपलसरी नहीं है कि इस टाइप से टेबल ही बनानी है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, बाकी बेटर प्रेजेंटेशन जितना आप देंगे उतना बेहतर है। ये बताया मैंने, देखो सेम एज इट इज वैसे ही। ठीक है, कैलकुलेशन कैसे हुई ये मैंने आपको सिखा दिया सारा। ठीक है ना, नाइन्टी एट सिक्स हंड्रेड पे इंटरेस्ट कितना लगा? नाइन एट सिक्स जीरो, यही आया था ना अपना भी लास्ट में, nine eight six zero, this one, this portion. ठीक है, चलिए बच्चों चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन देखते हैं। अभी जस्ट आपको ये स्टार्टिंग के दो तीन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है और कुछ नहीं है। ठीक है, देखो सेकंड क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, सेकंड क्वेश्चन रीड आउट करो। सेकंड क्वेश्चन में बच्चों मेंशन है X purchase TV on hire purchase system. X ने बच्चों एक टीवी खरीदा hire purchase system पे। As per terms he is required to pay three thousand down payment. Required क्या है? थ्री थाउजेंड पेमेंट करेगा down. Four thousand at the end of first year, three thousand at the end of second year and five thousand at the end of third year. Interest कितना चार्ज करना है? ट्वेल्व परसेंट पर एनम। ओके, तो कितने का था टीवी उसका, ठीक है, थ्री थाउजेंड तो डाउन पेमेंट दे दी इसने और बाकी four thousand, three thousand, five thousand इस तरह से पेमेंट करी है। इंटरेस्ट इज चार्ज, इंटरेस्ट कितना देना है at twelve percent per annum. You are required to calculate total cash price of TV and interest paid with in each instalment. Okay, ये कैसे कैलकुलेट करेंगे अब, ये प्रॉब्लम है यहाँ पर कैश प्राइस आपको कैलकुलेट करना है। चलिए इससे पहले, इसको करने से पहले मैं आपको वापस लेके चलता हूँ अपने फर्स्ट वाले पोर्शन पे। ये देखिए एक बार, एक बात बताओ, यहाँ पर देखना ध्यान से। अब इस वाले केस में जो फर्स्ट वाला केस मैंने आपको समझाया, इसमें कैश प्राइस लिया था वन लाख, डाउन पेमेंट ली थी ट्वेंटी फाइव, इंटरेस्ट ऐड कर रहे थे हम टेन परसेंट। कितना ऐड कर रहे थे? Ten percent. फर्स्ट Instalment कितने की पे करी थी सर? फर्स्ट पे करी थी थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की, मैंने आपको बता दिया। सेकंड कितने की पे करी थी सर? सेकंड थी ये रही थर्टी थाउजेंड की। देखिए this one thirty thousand, twenty five plus five interest add करने के बाद। थर्ड कितनी करी थी सर? थर्ड हमने किया था ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। बताओ किसी को दिक्कत है तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। मैं इसमें सिखा देता हूँ कैश प्राइस निकालना, फिर वहाँ पे भी आपको आ जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, बताओ कोई प्रॉब्लम है तो। ये तीनों Instalment मैंने आपको बता दी कि हमने किसी एसेट्स के लिए there are paying three instalment, thirty two thousand five hundred, thirty thousand and twenty seven. और डाउन पेमेंट कितनी की है सर? डाउन की है ट्वेंटी फाइव। इंटरेस्ट कितना लगा हुआ है? टेन परसेंट पर एनम लगा हुआ है। अब बताओ कैसे कैलकुलेट करें, ये तो बड़ी समस्या है, कैसे कैलकुलेट करोगे? देखो आप इसका सॉल्यूशन देखें पहले, तो सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप लिखेंगे थर्ड Instalment, थर्ड यस कितने की है? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की। फिर लिखेंगे सेकंड Instalment, ये कितने की है बच्चों? ये है सर थर्टी की। Okay, no problem in this. And first instalment कितने की है? फर्स्ट है थर्टी टू थाउजेंड की फाइव हंड्रेड। रिवर्स ऑर्डर में लिखना है, कैसे लिखना है? रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है। रिवर्स ऑर्डर में लिखने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या यूज करना है बच्चों आपको? नेक्स्ट, और डाउन पेमेंट कितनी है? डाउन तो ट्वेंटी फाइव है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें इंटरेस्ट होता ही नहीं। इंटरेस्ट टेन परसेंट है ना। अब इंटरेस्ट देखना, मैं अपना कैलकुलेटर निकालो and twenty seven, twenty seven thousand five hundred के साथ क्या करो, देखो twenty seven thousand five hundred interest add on करा था, कितना ऐड किया था यहाँ पर सर? टेन परसेंट ऐड किया था, ये देखो तभी तो बना था 27,500, राइट। इट मीन्स 10% ऐड किया था, तो इंटू करो 10 से और डिवाइड करो 1 1 10 से। देखो कितना आ रहा है, करके देखो क्या 2500 आ रहा है? Yes, it means this is including interest of rupees 2500 and principal amount कितना होगा फिर इसमें 27,500 minus interest, this is equal to principal amount 25,000। बताओ कोई दिक्कत है तो? क्या किया हमने, 27,500 into 10 divide by 1 1 10, because it is including 10% of interest, इसलिए 10 बाई 1 1 10 करेंगे, माइनस करेंगे 2500, 25,000 आ जाएगा। अब जब सेकंड Instalment पे करी थी तो सर सेकंड में भी ऐसे ही करें। सेकंड करते टाइम जब सेकंड Instalment के लिए करोगे बच्चों, देखो ये तो फर्स्ट का हो गया, सेकंड के लिए करोगे तो जब सेकंड पे कर रहे थे तब थर्ड वाली भी तो पेंडिंग रही होगी, तो सेकंड प्लस थर्ड दोनों पे इंटरेस्ट लगा होगा, यानी 30 प्लस 25। क्रॉस चेक करवाऊं मैं आपको, देखो क्रॉस चेक कर लो, दिस इज कितना है, ये 55 है या नहीं है, ये 55 है या नहीं है, 55 में से 30 गया था, ये 55 आया कैसे था, 50,000 रुपए के ऊपर आपने 5,000 का इंटरेस्ट लगाया था, यस, तभी तो 55 बना था। तो यहाँ पर जब सेकंड Instalment की बारी आएगी थर्ड वाली भी ऐड कर लेंगे, ये 30,000 प्लस 25, ओके, 30,000 प्लस 25,000 डिवाइडेड बाय 1 1 10 एंड इनटू में 10, तो कितना आएगा बच्चों, यहाँ पर आएगा 5। तो अभी कितना बचा 25। फिर थर्ड में कैसे करेंगे, थर्ड में तो सारा ही पेंडिंग, हाँ, फर्स्ट में जब फर्स्ट Instalment देने जा रहे थे आप, थर्ड भी पेंडिंग थी, सेकंड भी पेंडिंग थी, फर्स्ट तो पेंडिंग है ही, ये तो पेमेंट करने जा रहे हैं, तो 32,000 प्लस 25 प्लस 25 इन दोनों को भी ऐड ऑन करोगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, 82,500। थर्ड वाले केस में कितना हो जाएगा, 82,500 डिवाइड बाय इंटू में 10 डिवाइड बाई 1 1 10, कितना आ गया ये 7,500, बैलेंस आ गया 25 और डाउन पेमेंट भी हमने करी थी 25 की, तो टोटल कैश प्राइस कितना आ गया 25 25 25 1 लाख रुपये, कितना आ गया 1 लाख। मीन्स ऐसे कैलकुलेट करेंगे। Calculation of the cash price if instalment amount is given, ये आप नोट कर लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपका 5 मार्क्स का आता है। Calculation of cash price, this one 5 marks का क्वेश्चन आता है इसे।
अरे प्रिंस क्या कह रहे हो? प्रिंस कह रहा है सर छुट्टी कर दो, बस 10-15 मिनट और फिर छुट्टी करते हैं। बिल्कुल ठीक है, ज़्यादा काम थोड़ी करेंगे, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। तो ये पोर्शन आपको समझ में आया, calculation of the cash price. अब उस क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या वहां पे भी ऐसा ही हुआ था? चलो जी चेक कर लो। देखो बच्चों इसमें समझा देता हूं मैं आपको, ठीक है, फिर ये खुद से करना है ये वाला क्वेश्चन। सर लास्ट Instalment के पास चलो सीधे, 5000 लास्ट Instalment कितनी है बच्चों? 5000। कैलकुलेटर उठाओ, into twelve divide by one one twelve, वहां पे 10% था इसलिए मैंने किया ten by one one ten. इधर कितना है 12 है तो twelve by one one twelve, five thousand का इंटरेस्ट कितना आ गया 536। ओके सर, अगर 5000 के अंदर 536 is the interest then principal will be 4464, principal अलग इंटरेस्ट अलग। सर ओके, सेकंड Instalment कितने की है सर? सेकंड है 3000 की, तो सेकंड का जब निकालोगे आप 3000 प्लस ये वाला 4464 कितना हो गया 7464। अब 7464 को क्या करो, इंटू करो 12 से, डिवाइड भी करो 1 1 12 से, करो करो फटाफट। 7464 अपने कैलकुलेटर पे प्रेस करें फटाफट button, 7464 into 12 divide by 1 1 12 कितना आया बताओ सर? आ गया 800। ओके, अगर 800 इस वाली Instalment में इंटरेस्ट है तो प्रिंसिपल कितना होगा? 3000 के अंदर 800 इंटरेस्ट है तो प्रिंसिपल कितना होगा बच्चों? 2200। ओके सर, आ गया समझ में। फर्स्ट Instalment कितने की थी? फर्स्ट थी, फर्स्ट फर्स्ट फर्स्ट, इधर देखो फर्स्ट कितनी थी, ये तो 3000 तो डाउन है, 4 थी, 4000। कैलकुलेटर पे 4000 लिखो, 4464 ऐड करो और ये वाली भी ऐड करो 2200, कितना हो गया 10,664 हो गया होगा, 10,664 हो गया। इसको भी 12 डिवाइड बाई 112 आ गया 1143। तो कितना है, अगर 4000 के अंदर 1143 इंटरेस्ट है, 1143 बच्चों अगर इंटरेस्ट है तो प्रिंसिपल कितना होगा 2857, 2857। ठीक है। और डाउन पेमेंट हमने कितनी दी है 3000। सेम वैसा ही कैश प्राइस की कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन आता है तो सेम ऐसा ही आता है, कोई डिफरेंस नहीं होता है, एज इट इज देख लो। ठीक है, आई होप इसमें आपको कोई डाउट्स नहीं होगा। किसी को कोई और डाउट्स हो तो मुझे बाद में व्हाट्सएप कर देना, मैं आपको समझा दूंगा। ठीक है, दोनों व्हाट्सएप नंबर आपके स्क्रीन पे है, आपके सामने है।
ठीक है सर, थर्ड क्वेश्चन बताओ। लो जी, third question, when only installment are given but cash price and rate of interest are not given, rate of interest are not given, ratio बनाना पड़ेगा 3 2 1 5 4 3 2 1, ऐसा रेशियो याद आया आपको? रेशियो बनाना मैंने अभी बताया था आपको, ठीक है। X and company purchase a motor car on April 1st 2019 on hire purchase, paying 60,000 is a down, balance will be paid 55, 50, 45, 40। अब ये लो, अब ये तो सारे इंस्टॉलमेंट डिफरेंट डिफरेंट है सर, रेशियो कैसे बनेगा? याद करो रेशियो कैसे बनता है। चलें एक बार देखें रेशियो कैसे बनता है। भाई रेशियो कैसे बनता है मेरा, सबसे पहले हम लिखते हैं hire purchase प्राइस कितना लिखा था, one lakh fifteen, twenty five minus किया, बैलेंस रह गया 90, फिर इंस्टॉलमेंट दिया 30, 60 रह गया, फिर 30 दिया 30 रह गया, 30 60 90, यानी 3 2 1 का रेशियो बना था। यहाँ तो इक्वल था, उधर अलग अलग है तो कोई बात नहीं, वहाँ पे भी बना लेंगे, ठीक है। चलो जी देखो अब कैसे, ठीक है। तो इन सबको ऐड कर लो, 60 को 55, 50, 45 एंड 40, कितना आ जाएगा टोटल 250 आ जाएगा, राइट। 250 में से फिर बैलेंस निकाल के हम रेशियो बना लेंगे। अच्छा कैश प्राइस भी नहीं है गिवन, ये भी प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में। तो वहाँ तो कैश प्राइस था, इंटरेस्ट पता चल गया था और रेशियो में बांट दिया था हमने। रेशियो तो मैं निकाल लूंगा बट बच्चों, बट कैश प्राइस तो पता ही नहीं है, ये भी बड़ी दिक्कत है। अब क्या करें, cash price is not given. जो एग्जाम्पल मैंने आपको कराया था उसमें कैश प्राइस पता था 1 लाख, देखिए ये रहा ना, कैश प्राइस 1 लाख है, 25 डाउन है, balance will be paid in a 3 equal instalment of 30,000 each. इस तरह से रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन नहीं था उस क्वेश्चन में, कैश प्राइस भी नहीं गिवन। चलो अगर मैं यहाँ पर बच्चों कैश प्राइस नहीं बताता तो आपको इंटरेस्ट नहीं पता चलता, ये 15,000, ये यहीं से तो पता चला था कि इंटरेस्ट 15 है, ये निकल सकता है फिर भी। कैसे, एक बात बताओ, 3 इक्वल इंस्टॉलमेंट, इसके अंदर प्रिंसिपल इक्वल हो हर इंस्टॉलमेंट में या फिर इंटरेस्ट इक्वल हो तो ये आसानी से सॉल्व हो सकता है। क्या क्वेश्चन में कुछ ऐसी बात मेंशन है, चेक करते हैं। Let's check now. X and company purchase a motor car on April this, 60,000 paid as down, balance paid 55, 50, 45 and 40 each. The installment equal amount of cash price, हर एक इंस्टॉलमेंट के अंदर जो इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है वो क्या है बच्चों, इक्वल है। इंस्टॉलमेंट का अमाउंट क्या है, इक्वल है, सिंपल सी बात है। अच्छा तो अब इससे क्या फर्क पड़ने वाला है, इससे बच्चों क्या फर्क पड़ने वाला है, अगर कैश प्राइस का अमाउंट सब इंस्टॉलमेंट के अंदर इक्वल है। क्या हमारे क्वेश्चन में भी ऐसा था, चेक करें।
भाई हमने कितने की इंस्टॉलमेंट दी थी? देखो थर्टी थाउजेंड की, इसमें इंटरेस्ट कितना था? सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो प्रिंसिपल कितना रहा होगा सर? थर्टी में से अगर सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस कर दें तो ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड बचेगा। ओके, सेकंड इंस्टॉलमेंट भी थर्टी की दी थी, कितने की दी थी? थर्टी की। अगर हम उसमें से फाइव माइनस कर दें तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। और लास्ट इंस्टॉलमेंट हमने थर्टी की दी थी, उसमें इंटरेस्ट था twenty five hundred, it means twenty seven five hundred. एक इक्वल प्रोपोर्शन में अमाउंट इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, एक इक्वल प्रोपोर्शन में। हमारे वाले क्वेश्चन में जो मैंने आपको कराया था उसमें प्रिंसिपल अमाउंट इक्वल नहीं है, but amount of instalment equal थी। अभी जो क्वेश्चन है उसमें कहता है जो प्रिंसिपल अमाउंट होगा वो तीनों में इक्वल होगा, प्रिंसिपल अमाउंट तीनों में इक्वल हो, ये केस भी मैंने आपको कराया था, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो दिस वन फर्स्ट केस जिसका कैश प्राइस निकाला था, one lakh rupees twenty five thousand down payment दी, ओके सर सेवेंटी फाइव रह गया, सेवेंटी फाइव हंड्रेड का इंटरेस्ट और एड ऑन किया, कितना बचा फिर एटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है, फिर थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे किया हमने, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, राइट, तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इंटरेस्ट ऐड किया, फिर हमने पे करा था thirty two thousand five hundred. First instalment में प्रिंसिपल है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का है, है या नहीं है? सेकंड में भी ट्वेंटी फाइव का है और थर्ड में भी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का है। यही वाला केस दे रखा है सेम टू सेम ये वाला, ठीक है, एज इट इज यही केस गिवन है बच्चों, twenty five thousand plus seven thousand five hundred, twenty five plus five, twenty five plus twenty five hundred, same as it is. It means अगर यहाँ पर फर्स्ट इंटरेस्ट है वन, तो यहाँ पर क्या होगा? टू इंटरेस्ट, यहाँ पर क्या होगा बच्चों? Three interest. It means interest will be in multiples. जब इक्वल प्रिंसिपल होता है बच्चों, इक्वल प्रिंसिपल होता है तो लास्ट वाली इंस्टॉलमेंट में अगर वन इंटरेस्ट है तो सेकंड में कितना होगा? टू इंटरेस्ट, थर्ड में कितना होगा? थर्ड इंटरेस्ट। इस तरह से लास्ट इंस्टॉलमेंट में ओनली इंटरेस्ट, सेकंड वाली में टू इंटरेस्ट मतलब इस इंटरेस्ट का डबल, और फर्स्ट वाले में ट्रिपल, इस तरीके से कुछ होता है, ठीक है। तो अब उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए ये क्वेश्चन है, एक बार और पढ़ लो, sixty first, twenty five, fifty, forty five and forty, ठीक है। Each installment comprise equal amount of cash price, difference in installment amount are due to interest only. जो डिफरेंस है वो इंटरेस्ट की वजह से है इंस्टॉलमेंट में। जैसे ये फिफ्टी फाइव है और ये कितना है बच्चों? फिफ्टी है, इसका मतलब जो डिफरेंस है वो इंटरेस्ट की वजह से है, बाकी और कुछ नहीं। तो यहाँ पर तो डिफरेंस फाइव का है, इधर डिफरेंस भी फाइव का है, यहाँ पर भी डिफरेंस फाइव का है। क्या फाइव थाउजेंड है इंटरेस्ट? कहाँ से पता चलेगा फाइव है या कुछ और है? चेक करते हैं, ठीक है।
कौन सा क्वेश्चन था ये हमारा? थर्ड, थर्ड क्वेश्चन सॉल्व कर। डाउन पेमेंट हमने कितनी दे दी थी बच्चों? साठ हज़ार की। और इंस्टॉलमेंट फर्स्ट कितनी थी? फर्स्ट थी फिफ्टी फाइव और फाइव थाउजेंड का डिफरेंस था सब में। सेकंड इंस्टॉलमेंट कितने की थी? फिफ्टी की, कम हो रही थी ना पाँच हज़ार रुपये, फिफ्टी की। और थर्ड इंस्टॉलमेंट कितने की थी ये चेक करो सर। थर्ड इंस्टॉलमेंट थी फोर्टी फाइव थाउजेंड की। और फोर्थ इंस्टॉलमेंट कितने की थी? फोर्थ ही सर फोर्टी की। चेक कर लेते हैं एक बार क्या अमाउंट ठीक है। Fifty five, fifty, forty five and forty. चलो अब देखो सॉल्व कैसे करना है। ठीक है बच्चों, लास्ट वाले से सॉल्व करेंगे। सबसे कम इंटरेस्ट किसमें होता है? इसके अंदर। तो इन दोनों में डिफरेंस कितना है बताओ? फाइव का। तो इट मीन्स इसके अंदर जो प्रिंसिपल होगा, जो डिफरेंस है वो इंटरेस्ट की वजह से, कहने का मतलब, ठीक है। तो लास्ट वाले इंस्टॉलमेंट में देखो थर्ड और फोर्थ इंस्टॉलमेंट में जो डिफरेंस है वो कितने का है? फाइव का। क्या यही इंटरेस्ट है? एक बार फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर वापस चलता हूँ मैं आपके पास, दिस वन। यहाँ पर जो लास्ट इंस्टॉलमेंट दी है वो कितने की दी हमने? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की। इससे पहले कितने की दी है? थर्टी की। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या यही नहीं है? देखो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है या नहीं है? राइट, इट मीन्स ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इसमें इंटरेस्ट है, तो बैलेंस कितना है? ट्वेंटी फाइव। तो ऐसे ही यहाँ पर भी कर लेंगे बिना कुछ लेट करे, ठीक है। तो इट मीन्स इसमें जो डिफरेंस है बच्चों लास्ट में थर्ड एंड फोर्थ इंस्टॉलमेंट, जो लास्ट के इंस्टॉलमेंट है वहाँ कितना है? Five thousand. It means interest अगर लास्ट वाले इंस्टॉलमेंट में फाइव है तो प्रिंसिपल कितना होगा? थर्टी फाइव। सर सब में प्रिंसिपल थर्टी फाइव ही होगा फिर, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा लिखा था कि इंस्टॉलमेंट इक्वल है प्रिंसिपल अमाउंट। तो इसमें इंटरेस्ट कितना होगा? टू, इसमें थ्री, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, फिर फाइव इंटू फोर ट्वेंटी। अब चेक कर लो क्या हमने ठीक किया है, twenty and thirty five fifty five, fifteen और थर्टी फाइव फिफ्टी, टेन और थर्टी फाइव फोर्टी फाइव, फाइव और थर्टी फाइव फोर्टी। लास्ट की दो इंस्टॉलमेंट से इंटरेस्ट का निकाल लोगे, कहीं से भी इंटरेस्ट निकाल लो, लेकिन उसको माइनस लास्ट वाली में कर लेना, क्योंकि वो इंटरेस्ट सबसे कम वाला होगा, जो डिफरेंस आ रहा होगा वो सबसे कम वाला अमाउंट होगा लास्ट इंस्टॉलमेंट वाला। सर ऐसा ही क्यों हुआ ये बताओ। चलो ये भी बता देते हैं। अब बुक का तरीका देख लेते हैं। ये तो मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया, अब बुक्स में कैसे किया हुआ है वो भी मैं समझा देता हूँ आपको। बुक्स में इन्होंने प्रिंसिपल अमाउंट को लेट किया एक्स, ओके। तो लास्ट वाली इंस्टॉलमेंट में अगर एक्स है इंस्टॉलमेंट अमाउंट इसके अंदर, भाई प्रिंसिपल कितना है एक्स और इंटरेस्ट कितना होगा only I, this is equal to forty thousand.
Okay sir, x plus two I भी ऊपर वाली इंटरेस्ट में डबल इंटरेस्ट होगा, ऊपर वाली इंस्टॉलमेंट में डबल इंटरेस्ट होगा, प्रिंसिपल तो सेम है x, this is equal to 45। अब इन दोनों को कंपेयर करके आप x की और i की वैल्यू निकाल सकते हैं, no problem. x plus i की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, i की वैल्यू आ जाएगी 5। If I is 5000 then x will be 35। ठीक है, तो इंटरेस्ट कितना आ गया हमारा 5000। यहाँ से और भी कंपेयर कर सकते हैं आप, ऊपर क्या होगा x प्लस में 3i, this is equal to 50,000। Principal will be considered as x and interest is i। तो लास्ट इंस्टॉलमेंट में i, उससे पहले 2i फिर 3i, इस तरीके से इंटरेस्ट होगा। भाई अमाउंट इक्वल होता है तो इंटरेस्ट प्रोपोर्शन में होता है सेम, 4 3 2 1, ये इक्वल हो गया 55 के। किसी को भी कंपेयर कर लो, डिफरेंस i की वैल्यू आ जाएगी 5000, राइट। इंटरेस्ट के इंटरेस्ट पता चल गया एक बार तो ऊपर 10 होगा, फिर 15 होगा, फिर 20 होगा, इंटू कर दो 3 2 1, ठीक है ना, सेम वैसे ही जैसे यहाँ था दिस वन, इधर 2500 था, 5000 हो गया, 7500 हो गया, इंटू करके देख लो। जो मैंने आपको फर्स्ट एग्जांपल दिया उसी के हिसाब से हो जाएगा ये क्वेश्चन, राइट। चलिए जी, चलिए ये तो एनओटी मेथड है, एनओटी, चलो एनओटी भी समझा ही देता हूँ, काफ़ी आसान सा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। On first Jan 2018, X purchase a plant from Y on hire purchase system. इसके बड़े-बड़े क्वेश्चन भी मैं आपको कराऊंगा अभी, ठीक है। अभी तो जस्ट मैं इंट्रोडक्शन, आज की क्लास में सिर्फ आपको मैंने इंट्रोडक्शन ही कराया है, ठीक है, और कुछ नहीं, प्रैक्टिस भी नहीं कराई, जस्ट इंट्रोडक्शन है ये, ठीक है। न्यूमेरिकल सम सॉल्व करेंगे इसके बड़े-बड़े questions. The hire purchase rate was settled कितना, 60,000, पेबल 15 फर्स्ट जैन 2018 को, मतलब down, and 15 at the end of 3 successive years, ठीक है। पंद्रह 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 हजार की तीन इंस्टॉलमेंट और पे कर देंगे। hire purchase रेट गिवन है, this is not a cash price जिसमें से इंटरेस्ट माइनस होगा अगर 60,000 में, then it will be considered as cash price at the end of 3 successive. Interest कितना लगाया हमने, 5%। सर 5% लगाया है तो बहुत सिंपल है, कैलकुलेटर पे निकल के आ जाएगा। भाई 5% अगर हमने इंटरेस्ट लगाया हुआ है तो कैश प्राइस क्या कैलकुलेट नहीं कर लोगे? कितने की इंस्टॉलमेंट है, 60,000, 15 15 15। लो जी देखो फोर्थ क्वेश्चन, भाई अगर मुझे फोर्थ क्वेश्चन करना है तो उसमें डाउन पेमेंट कितनी है? सर फोर्थ में डाउन है 15 की, थर्ड इंस्टॉलमेंट कितने की है, वो भी फिफ्टीन की। रिवर्स ऑर्डर में लिखेंगे। सेकंड कितने की है, वो भी फिफ्टीन की। थर्ड लिखेंगे, सॉरी फर्स्ट, वो भी फिफ्टीन की। ओके, तो फिफ्टीन थाउजेंड को अगर इंटरेस्ट निकालना है तो डिवाइड कर लेंगे वन जीरो फाइव से, इंटू कर लेंगे फाइव, क्या आ जाएगा? प्रिंसिपल नहीं, सॉरी इंटरेस्ट आ जाएगा। क्या आ जाएगा? इंटरेस्ट। यहाँ पे इंटरेस्ट निकाल लोगे, फिफ्टीन थाउजेंड में से इंटरेस्ट माइनस करोगे क्या आ जाएगा? प्रिंसिपल। उस प्रिंसिपल में फिर फिफ्टीन ऐड कर लेना, फिर से डिवाइड कर लेना वन जीरो फाइव से इंटू फाइव से, अगेन इंटरेस्ट आ जाएगा। तो फिफ्टीन थाउजेंड में से ये वाला इंटरेस्ट माइनस कर देना, इधर वाला प्रिंसिपल आ जाएगा। Principal plus principal plus fifteen thousand again, ठीक है, उसको डिवाइड कर देना वन जीरो फाइव से, इंटू करना फाइव से, करना है तो कैलकुलेटर पे करके देख लो, इंटरेस्ट फिर से निकल के आ जाएगा। Calculation of the cash price, ठीक है। बाकी इस क्वेश्चन में क्या गिवन है वो बता देता हूँ। इस क्वेश्चन में गिवन है फाइव परसेंट की वैल्यू। अगर आपने एक रुपये आज सेव करे फाइव परसेंट तो वो टू रुपीज हो जाएंगे। कब तक? तीन साल में, ठीक है। तो तीन साल तक मैं अगर पंद्रह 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 हजार रुपये करूं तो पंद्रह हजार की प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर क्या होती है बच्चों? पंद्रह हजार की प्रेजेंट वैल्यू होती है two point seven two three two, उससे मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया? Forty thousand eight forty eight, plus करो उसमें fifteen, five five eight four eight आ जाएगा, ठीक है। जो मैंने यहाँ से बताया यहाँ से भी सेम वही अमाउंट आएगा, उसमें प्लस कर लेना पंद्रह हज़ार, आंसर सेम आएगा, ठीक है। ये forty thousand eight forty eight ही आएगा इन तीनों का सम, फोर्टी थाउजेंड एट फोर्टी एट। ये आप करके मुझे मैसेज करोगे, ठीक है, ये सॉल्व करके मुझे बताओगे आपसे हुआ या नहीं हुआ ये वाला पोर्शन, ठीक है। Calculation of the cash price है सिंपल। अभी मैंने अकाउंटिंग आपको बताई नहीं, बाकी कुछ, बाकी सारी चीज़ें नॉर्मल है, ठीक है। यहाँ से अकाउंटिंग स्टार्ट है, तो ये क्वेश्चन मैं आपको नहीं समझा रहा अभी, दो मिनट और देख लो बच्चों। आप बुक्स अब अकाउंटिंग पे आते हैं थोड़ी सी। अभी तक मैंने इंट्रोडक्शन दिया hire purchase में हुआ गया, अब इसकी अकाउंटिंग करते हैं। अकाउंटिंग करने के लिए बुक्स ऑफ अकाउंट बनानी है। इसमें दो पार्टी इन्वॉल्व हो रही है, एक तो खरीदने वाला और एक बेचने वाला, एक बायर है और एक सेलर है। बच्चों हम बायर को क्या बोलें इस चैप्टर में, जो बाई करता है, जो बायर है हमारा, जो परचेजर है, ठीक है, उसको हम बोलेंगे हायर परचेजर। क्या बोलेंगे? Hire purchaser. और जो सेलर है उसको बोलेंगे बच्चों हम हायर वेंडर, हायर वेंडर, ठीक है। अब इनकी बुक्स ऑफ अकाउंट जो बनेगी वो क्या बनेगी, हायर परचेजर कौन सी बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएगा? मैं आपको दो अकाउंट बनाना सिखाऊंगा अभी। पहले आप जब तक डेप्रिसिएशन अच्छे से एक बार देख लेना, ठीक है, अगली क्लास में मिलेंगे तो आपको डेप्रिसिएशन याद होना चाहिए, वो जस्ट इलेवेंथ वाला एस एल एम और डब्ल्यू डी बी। यहाँ पर हम बनाना सीखेंगे एसेट्स अकाउंट, जिसमें हम क्या लगाते हैं, डेप्रिसिएशन लगाते हैं।
ठीक है, कौन से मेथड से? एसएलएम से और डब्ल्यूडीवी से, बस और कुछ नहीं चाहिए। एसएलएम क्या होता है, डब्ल्यूडीवी क्या होता है, इतना पता होना चाहिए, बाकी मैं इंट्रोडक्शन बता दूंगा। और क्या बनाएंगे सर? और आपने एसेट्स hire purchase पे लिए तो हायर वेंडर का अकाउंट भी बनाओगे। This is liability on us, creditor है ना, उसके पैसे देने हैं हायर वेंडर के, ठीक है। अब हायर वेंडर का अकाउंट बनाओ, हायर वेंडर की बुक्स में चलो, एक पर्सन है वो सेल करता है hire purchase पे, ये कौन कौन से Accounts बनाएगा, हायर वेंडर क्या प्रिपेयर करेगा? तो बच्चों हायर वेंडर बनाएगा सबसे पहले अपने कस्टमर का अकाउंट, बायर का account, it means debtor account बनाएगा। कस्टमर का अकाउंट मतलब क्या बनाएगा ये, डेटर अकाउंट। और जरूरत पड़ी तो गुड्स को रिपोज करेगा, गुड्स को रिपोज करेगा और रिपोजिशन का अकाउंट बनाएगा। फिर ये गुड्स रिपोज करके क्या बनाएगा, गुड्स रिपोजिशन अकाउंट बनाएगा। यानी कि चार अकाउंट बनाना हम सीखेंगे इस चैप्टर के अंदर पूरा। Assets account, hire vendor account, debtor account and goods repose account, ये चार अकाउंट हमारे सिलेबस में होंगे, ठीक है। चलिए जी बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। यहाँ तक एक बार आपको रिवाइज करना है, ठीक है। अब जो डे आफ्टर टुमारो जो क्लास होगी उसमें मिलते हैं, ठीक है। उसमें मैं आपको अकाउंटिंग सिखाऊंगा प्रॉपर वे में। जब तक यहाँ तक आप इंट्रोडक्शन का पार्ट अच्छे से कर लेना। चलिए जी, ओके बच्चों, थैंक यू।